तो अब आप देख सकते हैं कि हम इस कबाड़ को कितनी अच्छी चीज़ में एक जो यूज़ करने लायक घर में चीज़ है। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ हम लाइट ही बना सकते हैं, कई और तरीके की चीज़ें भी बना सकते हैं हम इससे। हेलो गाइस, मैं अविनाश और आज मैं फिर से एक बार स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Sketchup Hindi पे। तो जैसा कि आप देख रहे हैं, मैंने यहाँ पे कुछ पाइप्स टाइप बना रखे हैं चीज़ें, ठीक है। तो मैं आज बताने वाला हूँ कि आज मैं बनाने वाला क्या हूँ, ठीक है। तो बेसिकली कुछ टाइम पहले, हालांकि ये बहुत पुरानी बात है, जब मैंने अपना यूट्यूब चैनल नहीं स्टार्ट किया था, उससे भी पहले की बात है, ठीक है। मेरे घर पे प्लम्बिंग का काम हुआ था, उसमें से कुछ स्क्रैप्स बच गए थे जो मैंने ढूंढ के इकट्ठा करके एक पिक ली थी, ठीक है। तो आज मैं मैंने इससे क्या किया था कि मैंने कुछ बनाया था अपने लिए, ठीक है। तो वही चीज़ मैं आज आपको बनाने वाला हूँ। ये वीडियो एक तरीके की D Y D I Y हो सकती है, लेकिन एक्चुअल में हम इसे थ्री डी में ही बनाएंगे, क्योंकि रियल लाइफ में मैंने तो बना रखा है उसे, उसे मैं यूज़ भी करता हूँ प्रॉपर। और आपके लिए भी शायद इस तरीके की चीज़ें एक अलग सब्स्टिट्यूट बन सकती हैं। तो चलिए देखते हैं कि मैं इससे क्या बनाया मैंने, ठीक है। तो ये देखिए, जैसे कि मेरे पास कई चीज़ें थी, मैंने अलग-अलग एक एक चीज़ बना रखी है, जैसे ये देखिए, ठीक है। तो जैसे जैसे बनेगा वैसे वैसे आपको पता चलेगा कि ये एक्चुअल में बन क्या रहा है, ठीक है। तो जैसे ये देखिए, मैंने कुछ एक जो साइड ले रखी थी, ये वहाँ पे लगभग मुझे तीन फुट का मिला था, एक जो दो बड़े टुकड़े आपने देखे थे उसमें, तो मैंने उसी इस तरीके से ले लिए हैं, ठीक है। ये तीन फुट का हमारा हो गया, ये एक फुट के हैं, सॉरी ये पंद्रह इंच के हैं और ये एक फुट के हैं, ठीक है। और ये हमारा एल्बो हो गया जो नॉर्मली मिलता है, ठीक है। तो हम क्या करने वाले हैं, पहले इन सबको एक तरीके से कनेक्ट करेंगे। मैंने बीच में एक लाइन बना रखी है ताकि ना हम इसके बीच में ईजिली प्रॉपर सेंटर में लोकेट कर सकें, ठीक है। उसके लिए मैंने रख रखा है। जैसे इसे उठा के मैं यहाँ पे लगा दूंगा और उसके बाद जैसे हम पुश करते हैं थोड़ा अंदर, तो इसे भी मैं पुश कर लूँगा, ठीक है। ये आपके घर में वेस्टेज हो तभी ज़्यादा सही होगा इस तरीके से यूज़ करना इसे, क्योंकि जब वो वेस्ट हो गया तब तो आप उसे किस तरीके से भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन नया ला के चीज़ों को काटना वो थोड़ा सा वैल्यूएबल नहीं हो पाता है, ठीक है। अगर आपको लगता है कि आपको जो चाहिए वो इससे काफ़ी ज़्यादा महंगा पड़ेगा तो आप भले ही उसे ला के बना के ट्राई ज़रूर कर सकते हैं, ठीक है। चलिए इन मैम को हटा देते हैं और इसे लगाते हैं हम अपनी जगह पे।
ठीक है, इस सेंटर लाइन की वजह से ना हमें कई चीज़ें आसान हो जाती है, जैसे हम रोटेट करना वगैरह वगैरह। तो जैसे अब ये है, इसे हम रोटेट कर लेते हैं 90 पे और इसे इधर की तरफ करना है। ठीक है, तो अब हम इसे इसके साथ फिक्स करेंगे। ये देखिए यहाँ पे अगर आपको इस तरीके से प्रॉब्लम होती है तो आप ये ऐसे फ्रेम वाइज यूज़ कर सकते हैं। इसमें नहीं, इसमें कर लेते हैं। हम्म, ये देखिए इजी, तो इससे आपको पकड़ने में आसानी हो जाएगी। ये देखिए, ठीक है, अब मैं इसे इसे थोड़ा सा आगे की ओर पुश कर लेता हूँ तो पॉइंट सेवन फाइव इस तरीके से। ये देखिए दोनों एक दूसरे को ओवरलैप कर रही हैं। ठीक है, जैसे यहाँ पे ओवरलैप कर रहा है वैसे यहाँ पे, जो एक्चुअल में एक तरीके से होता है। ठीक है, इसी चीज़ को आगे लाते हैं। अब एक जो ये वाला साइज़ है इसे हम यूज़ कर लेते हैं। आपको अगर इक्वल रखना है तो आप इक्वल भी रख सकते हैं। मैंने छोटा बड़ा रखा था ताकि जो एक तरीके से बेस बनना है वो बेस जो मेरा बनेगा वो थोड़ा स्टेबल बन सके। ठीक है, क्योंकि ये चीज़ थोड़ी छोटी है तो उसके हिसाब से बेस का बनना ज़्यादा सही होता है। ये देखिए इसे भी मैंने ओवरलैप किया, जैसे इन तीनों को देखिएगा तो ये यहाँ पे दिखते हैं आपको एक दूसरे में ओवरलैप हुए पड़े। ठीक है, अब इसी चीज़ को अब इधर करेंगे हम, या तो आप मिरर कर सकते हैं लेकिन उसके लिए प्रॉपर सेंटर चाहिए होगा, तो हम ट्राई करते हैं, हमें अगर सेंटर मिल जाता है तो। नहीं, कहीं और पकड़ लिया। चलिए इसी को रोटेट कर लेते हैं सीधा आराम से, क्योंकि जब हमने चीज़ें बना रखी हैं तो हमें प्रॉब्लम क्या है। ठीक है, ये देखिए पॉइंट सेवन फाइव। हालांकि आपने जब थंबनेल देखा है तो आपको तो पता होगा ही कि हम क्या बनाने वाले हैं। ठीक है, अब आगे आते हैं, इसे लाते हैं कॉपी करके इधर, इसे भी प्रॉपर सेट कर लेते हैं। ठीक है, अब उसी तरीके से इसे भी ले आएंगे, तो इसे मैं इधर कर लेता हूँ, मिरर कर लेते हैं इसे सीधा। ठीक है, और थोड़ी सही जगह पे सेट कर लेते हैं।
तो ये देखिए एक चीज़ और, जैसे कि आप देख रहे हैं कि ये थोड़ा आगे पीछे है। एंड जब आप करेंगे, ये एक्चुअल में हम लाइट स्टैंड बना रहे हैं, ठीक है, तो उसमें होता ये है कि एंड में जो आपकी लाइट की वायर है वो यहाँ से आएगी, ठीक है। तो हो सकता है आप कैप लगाएँ और नहीं तो ऐसे भी रख सकते हैं, ठीक है। अब आगे आते हैं, ऊपर हमें एक और चाहिए। ये देखिए एक्चुअल में मैंने इसे अभी इस तरीके से रखा है, आप टॉप से देखेंगे तो आपको लगेगा जब ये नली इस पे आएगी, ठीक है। तो अब एक्चुअल में होता ये है कि मेरे साथ प्रॉब्लम ये आई थी कि जब मैं इसमें इस तरीके से साइड में खड़ा करता था तो एक साइड की ओर ये गिर जाता था, ये इस तरफ की तरफ गिर जाता था, और मैं इधर करता था तो वो इधर की तरफ गिर जाता था। तो फिर मैंने क्या किया था, इसे यहाँ से घुमा के, हाँ ये देखिए, तो अभी मैंने क्या किया कि ये जो हमारा बल्ब जहाँ होल्ड होगा लास्ट में, तो मैंने इस के एग्जैक्ट सेंटर में रखा इस तरीके से क्रॉस पे, ताकि इसका प्रॉपर बैलेंस जो है वो यहाँ आ सके, इसका सेंटर ऑफ ग्रेविटी, ठीक है। तो अब एक लास्ट और है यहाँ पे, ठीक है, इस तरीके से। तो ये देखिए ये हमारा स्टैंड बन गया। हालांकि जब मैं बना रहा था तो मुझे सा, इतने सारे एल्बोज नहीं मिले थे, मुझे शायद दो तीन कम पड़ गए थे, तो मैं एक्स्ट्रा ले आया था बाहर से, ठीक है। तो आपको अगर लगता है कि ये आपके लिए सही है, ठीक है, तो आप ज़रूर बना सकते हैं मेरे हिसाब से। तो अब मैं क्या करता हूँ, इसमें बल्ब फिट करता हूँ। मैंने क्या किया था, बल्ब का होल्डर जो एक होता है वो इसी के अंदर फिट कर दिया था, जैसे अभी मैं दिखाता हूँ। एंड इसके पीछे वायर को यहाँ से इस तरीके से छुपाते हुए बाहर निकाल दिया था, ठीक है। तो एक चीज़ ये है कि ये मैंने वेस्टेज बनाया था और मैंने इसे फिक्स नहीं किया था। हालांकि मेरे फोटोज़ में देखोगे तो आप, मैंने फिक्स का वो लगा रखा है, जो पाइप की हम चिपकाने वाला जो ग्लू होता है जो भी, तो वो मैंने सिर्फ बाहर बाहर से लगाया था ताकि जब मैं चाहूँ तो उसे हटा सकूँ ईजिली। आप पाइप को थोड़ा बैंड करेंगे तो वो अपने आप बाहर से हट जाता है, क्योंकि अंदर से वो चिपकाया हुआ नहीं होता, ठीक है। तो चलिए अभी मैं इसमें बल्ब और वायर ले आता हूँ, वो मैंने पहले से ही बना लिया था, ठीक है। ये देखिए, तो ये मैंने बना लिया था, मैं बस यहाँ जाके इसे लगा दूंगा। जैसे ये होल्डर है एक तरीके से, ठीक है। तो उसे सिंपल आपको क्या करना है, इसके अंदर ऐसे फिट करना है इस तरीके से, बस। हालांकि मुझे एक प्रॉब्लम और आई थी कि जब मैंने होल्डर यहाँ पे फिट किया तो होल्डर थोड़ा सा ढीला पड़ गया था, तो उसकी वजह से मैंने क्या किया, उसमें थोड़ा टेफनॉल टेप या जो भी इसके प्लम्बिंग के साथ धागे भी आते थे पहले, तो उससे इसे टाइट कर दिया और इजी। और अब ये हाल है कि जब भी मुझे कहीं जाना होता है, अगर ऐसी जगह जहाँ मुझे लाइट की ज़रूरत है या मुझे शिफ्ट करना होता है इस कमरे से उस कमरे, तो मैं इसे ले जाता हूँ। फोल्ड किया आराम से, हर एक पार्ट को अलग कर दिया, वायर को इसी में रहने दिया और जहाँ मुझे असेंबल करना है उसे असेंबल कर देते हैं। ये देखिए इस तरीके से आपकी वायर बाहर आ जाएगी एंड ईजिली आप फिर उसके बाद ऐसे, ठीक है, और ये आप सीधा प्लग में लगा सकते हैं। तो अब आप देख सकते हैं कि हम इस कबाड़ को कितनी अच्छी चीज़ में एक जो यूज़ करने लायक घर में चीज़ है। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ हम लाइट ही बना सकते हैं, कई और तरीके की चीज़ें भी बना सकते हैं हम इससे। ठीक है, तो आई होप कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, और वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक यू।